पंजाबी सिंग सिद्धू मूसेवाला की हत्या ने पूरे देश को हिला कर रख दिया था। उनकी हत्या का मामला शांत नहीं हुआ कि अब एक और प्रसित पंजाबी सिंगर अलफाज पर जानलेवा हमला हुआ है। बताया जा रहा है कि मौहाली के एक रेस्तरा में मामूली जग़रे के बाद अलफाज पर यह हमला किया गया है। देख रहा है कि अलफाज अस्पताल के बेट पर भरती है। उनके शरीर पर पत्टिया बंदी हुई है। वह बेहोश हैं, उनके सिर पर गंबीर चोटे आई हैं। खनी सिंग ने इस तस्मीर के साथ लिखा कि जो भी इस हमली के पीछे है उसे बक्षा नहीं जाएगा। खनी सिंग ने अपने प्रशंसकों से अलफाज की जल्दी ठीक होने की प्रार्थना करने का भी आग्रह किया है। पुलिस ने बताया कि घटना की एफ आयार सोहन औ पुलिस स्टेशन में दर्ज की गई है। एक आरोपी का नाम सामने आया है, बताया जा रहा है कि उसका नाम विक्की है। पुलिस ने बताया कि आरोपी की तलाश चल रही है, उसे जल्दी गिरफतार कर लिया जाएगा। बताया जा रहा है कि एक घोजनाले में यह घटना हुई है। हमली के बाद एक पिकप टेंपो ने अलपाज को रौन बिया